अस्सलाम वालेकुम welcome to GFXMentor मैं आपका टीचर इमरान और आज मैं आपको बताने आया हूँ quick mask mode. Quick mask mode बड़ी मज़ेदार सी चीज़ है, ये मास्किंग से कुछ रिलेटेड थोड़ी बहुत है। एक्चुअली ये है सिलेक्शन का एक mode, जिस तरह आरजीबी mode होता है या सीएमवाईके mode होता है, इसी तरह से एक टेम्पररी mode दिया हुआ है जिसमें आप अपनी सिलेक्शंस को एडिट कर सकते हो, इनफैक्ट विजुअली सिलेक्शंस को देख सकते हो कलर्ड। और इतनी सारी डिटेल पता नहीं क्यों बता रहा हूँ, तो आइए स्टार्ट करते हैं। Alright, welcome back. So first of all तो मैं आप लोगों को ये बता दूं कि quick mask mode किस तरह से काम करेगा, क्या है। ये आपके टूल बार पर यहाँ सबसे नीचे ये एक बटन दिया हुआ है जिसमें एक स्क्वायर और एक सर्कल बना हुआ है, रेक्टेंगल और एक सर्कल, बिल्कुल वैसा ही शेप है जैसे यहाँ पे आपके लेयर मास्क पर दिया हुआ होता है, राइट। एंड uh, अगर मैं अपना टूल बार यूं कर दूं तो ये लेफ्ट साइड पर है, ठीक है। मैं यूजुअली अपना टूल बार सिंगल कॉलम पे ही रख रहा होता हूँ। नाउ इस mode पे जब आप आते हो, सही है, मैं ज़रा अपनी फुल स्क्रीन भी हटा दूं ताकि आप लोगों को मैं एग्जैक्टली दिखा सकूं कि क्या चीज़ है। देखें ये ब्लैंक इमेज है, दिस इज़ अनटाइटल्ड, अभी सेव नहीं किया हुआ है, हंड्रेड परसेंट आप शो कर रहा है ये आपको व्यू एंड आरजीबी, ये इसका कलर mode है, राइट। अगर मैं quick mask mode पे जैसे ही क्लिक करता हूँ, देखें यहाँ पर ये quick mask लिखा हुआ आ रहा है। नाउ अगर आप Photoshop सीसी 2017 या अबव यूज़ कर रहे हैं तो एक और चीज़ होती है कि ये लेयर आपको रेड दिखना शुरू हो जाती है ताकि आपको पता चल जाए कि इस वक्त आप quick mask mode में हैं। अदरवाइज यहाँ पर quick mask mode तो ऑलरेडी लिखा हुआ है, ठीक है। ये है क्या अभी आप लोगों को समझ में आ जाएगा, दो मिनट है। Okay, so first of all तो मैं आपसे यही चाहूँगा कि जैसे ही आप quick mask mode में आते हैं, राइट, एक बार इस पर सिंगल क्लिक करने के बजाय आप डबल क्लिक कर लें। डबल क्लिक करने पर देखें बाय डिफॉल्ट यहाँ पर लिखा होता है मास्क्ड एरिया, दूसरा ऑप्शन है आपके पास सेलेक्टेड एरिया। मैं सजेस्ट करूंगा कि इसको सेलेक्टेड एरिया पर रखें और यहाँ से ओपेसिटी तकरीबन 50% रख लें। बाय डिफॉल्ट 50% ही होती है, आ, कुछ कम ज़्यादा हो तो इसको देख लीजिएगा। एनीवेज है क्या, इसको ओके करें। देखें अब ये एक mode ऐसा है जिसमें आप अगर कोई कलर लेना चाहेंगे तो नहीं आएंगे। फॉर एग्जांपल देखें मैं यहाँ से ब्लू कलर ले रहा हूँ, ओके करता हूँ, यहाँ देखें आपके पास ग्रे आ रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपके पास सिर्फ ग्रे स्केल अवेलेबल है, राइट। और अगर आप अपने ब्रश से ब्लैक कलर लेकर के फेरना शुरू करते हैं तो वो आपको रेड करके दे रहा होगा। ये जो आपको रेड या पिंक कलर दिख रहा है ये वही कलर है जब हमने यहाँ डबल क्लिक किया था, रिमेंबर सेलेक्टेड एरिया रेड और यहाँ पे ये 50%, ये यही है। सो, है सीन ये कि जैसे आप इससे बाहर आते हैं आपकी सिलेक्शन बनी होती है, मतलब अब आप अपने ब्रश के थ्रू सिलेक्शन बना सकते हैं। एंड uh, ज़रूरी नहीं है कि आप ब्रश के थ्रू सिलेक्शन बनाएं, आप किसी भी सिलेक्शन को quick mask mode में एडिट कर सकते हैं फॉर एग्जांपल अगर मैं सिंपली यहाँ से एक रेक्टेंगल वाली सिलेक्शन बना रहा हूँ और मैं जैसे quick mask mode पे क्लिक करता हूँ, देखें ये आपको रेड या पिंक कलर का आपको दिखा रहा है। अब अगर इसको मुझे एडिट करना है, देखें मैं अपना ब्रश ले रहा हूँ और ब्रश से मैं ब्लैक कलर फेर रहा हूँ तो ये सिलेक्शन ऐड हो रही है, राइट। अगर मुझे सिलेक्शन मिटानी है तो मैं वाइट कलर फेरूंगा। सी मेक श्योर कि आप जब भी quick mask mode में आए आप अपने डिफ़ॉल्ट कलर्स यूज़ क्या करें, मतलब डी प्रेस कर दें एक बार तो आपके पास डिफ़ॉल्ट कलर्स आ जाएंगे, राइट। मैं अपना फिर से फुल स्क्रीन लगा रहा हूँ। अब याद रखिएगा कि आप इस वक्त quick mask mode में हैं, ठीक है। ये मैंने सिलेक्शन ऐड की, अगर मैं वाइट फेरूंगा, सी दिस, मेरा फोरग्राउंड कलर वाइट है और जैसे ही मैं यूं कर रहा हूँ ये आपकी सिलेक्शन को मिटा रहा है, राइट। आप किसी भी सिलेक्शन को इस तरह से अपने ब्रश के साथ एडिट कर सकते हैं। सी ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट सी चीज़ है। आई बिलीव आप लोगों को ये समझ में ज़रूर आया होगा। इसका प्रैक्टिकल यूसेज बहुत सारी जगहों पर हो सकता है। फॉर एग्जांपल हमें कोई ऐसी सिलेक्शन बनानी हो, जैसे फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ देखें, ये है आपका यहाँ से हार्ड सिलेक्शन और यहाँ से बिल्कुल सॉफ्ट एजेस आ रहे हैं। ये आपको नॉर्मली आप सिलेक्शन बनाने बैठोगे तो ये पॉसिबल नहीं हो पा रहा होगा, लेकिन quick mask mode के थ्रू आप चूंकि ब्रश के साथ कर सकते हो, ये आपकी सिलेक्शन बन रही है। सो अब जैसे ही आप quick mask mode से बाहर आओगे, बहरहाल quick mask mode में जाने और बाहर आने का शॉर्टकट जो है क्यू है। बस इस चीज़ का ख्याल रखिएगा कि आप quick mask mode में हैं या नहीं, राइट। सो ये हो गई आपकी बड़ी सिंपल सी सिलेक्शन। नाउ आप फिर वही जो पिछली वाली क्लास में मैंने बताया था alpha channel, आप इस सिलेक्शन को भी सेव कर सकते हैं। बट याद रखिएगा पहले quick mask mode से बाहर आना होगा, आपको ये सिलेक्शन दिखनी चाहिए। जैसे ही आप सेव करेंगे, माय सिलेक्शन कुछ भी नाम दे दें, ओके करें। अब आप आकर के इसको चैनल्स पे, alpha channel पे देख सकते हैं। ये आपकी एक सिलेक्शन बनी हुई है। आ, पिछली वाली क्लास के बारे में एक दो सवालात आए थे कि क्या हम अगर इसको सेव कर दें फाइल को तो क्या वो स्टोर रहेगी? बिल्कुल आपकी ये alpha channel वाली सिलेक्शन स्टोर्ड रहती है और आ, मसला नहीं है। आपकी PSD file, TIFF file, Targa file, इन सब में alpha channel सपोर्टेड हैं, ये आपके स्टोर रहते हैं, ठीक है। आ, इसी चीज़ को यूज़ करते हुए मेरी अगली वीडियो ज़रूर देखिएगा। मैं quick mask mode और alpha channel को यूज़ करते हुए हम किसी भी ब्लैक एंड वाइट पिक्चर को कलर करने वाले हैं, सो ज़रूर आइएगा। आई होप आप लोगों को ये छोटी सी इन्फॉर्मेटिव वीडियो समझ में आई होगी, पसंद भी आई होगी। पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें और सब्सक्राइब करें अगर नहीं सब्सक्राइब किया तो। Thank you.